C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ 36, पाठ 10, आनंदमयी कविता, शीर्षक कौन। अगर ना होता चाँद रात में, हमको दिशा दिखाता कौन? अगर ना होता सूरज दिन को, सोने सा चमकाता कौन? अगर न होती निर्मल नदियाँ, जग की प्यास बुझाता कौन? अगर न होते पर्वत मीठे, झरने भला बहाता कौन? इस पृष्ठ पर तीन चित्र दिखाए गए हैं। पहला चित्र दाईं ओर ऊपर दिखाया गया है, जिसमें ऊपर रात में चाँद दिखाया गया है। इसी प्रकार इस चित्र में दिन के समय आकाश में चमकता सूरज दिखाया गया है। दूसरा चित्र पृष्ठ के बीच में बनाया गया है, जिसमें निर्मल बहती हुई नदी दिखाई गई है। तीसरा चित्र पृष्ठ के सबसे नीचे दिखाया गया है, जिसमें पर्वत दिखाए गए हैं। पृष्ठ सैंतीस। अगर न होते पेड़ भला फिर, हरियाली फैलाता कौन? अगर न होते फूल बताओ, खिलखिल कर मुस्काता कौन? अगर न होते बादल नभ में, इंद्रधनुष रच पाता कौन? अगर न होते हम तो बोलो, ये सब प्रश्न उठाता कौन? लेखक बाल स्वरूप राही। इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। पहला चित्र ऊपर दिखाया गया है, जिसमें कई पेड़ दिखाए गए हैं और साथ ही हरियाली फैलाते हुए पेड़ों के साथ सुंदर-सुंदर फूल भी दिखाए गए हैं। इस पृष्ठ पर दूसरा चित्र नीचे दिखाया गया है, जिसमें बादलों के बीच में सुंदर इंद्रधनुष दिखाया गया है। पृष्ठ 38।
बातचीत के लिए। एक, अगर चाँद और सूरज न होते तो क्या होता? दो, क्या आपने इंद्रधनुष देखा है? तीन, इंद्रधनुष कब बनता है? पता कीजिए। चार, आपने इंद्रधनुष में कौन-कौन से रंग देखे हैं? सोचिए और लिखिए।
एक, इन शब्दों से प्रश्न बनाइए। यहाँ पर मध्य में क अक्षर लिखा है और उसके चारों ओर लिखा है कौन, कहाँ, कैसे, किसने, किसके, क्यों और कब। इन सभी शब्दों से शुरू होने वाले प्रश्न बनाइए। दो, कविता के आधार पर यहाँ दिए गए वाक्यों को पूरा कीजिए। पहला, अगर पेड़ न होते तो रिक्त स्थान। दूसरा, अगर नदियाँ न होती तो रिक्त स्थान। तीसरा, अगर पर्वत न होते तो रिक्त स्थान। और चौथा, अगर फूल न होते तो क्या होता? दिए गए रिक्त स्थान में लिखिए। इसी तरह के कुछ और वाक्य बनाइए और अपनी कॉपी में लिखिए।
पृष्ठ उनतालीस।
आइए कुछ बनाएँ। एक, इंद्रधनुष बनाइए और रंग भरिए। दो, हर रंग के सामने अपने बारे में कुछ लिखिए। लाल, मेरी उम्र रिक्त स्थान साल है। नारंगी, मेरे घर में रिक्त स्थान लोग रहते हैं। पीला, मैं रिक्त स्थान में रहता या रहती हूँ। हरा, मुझे रिक्त स्थान खाना बहुत पसंद है। नीला, मेरा मनपसंद रंग रिक्त स्थान है। जामुनी, मुझे रिक्त स्थान बहुत पसंद है। इस रिक्त स्थान में आपको अपने पसंद के जानवर का नाम लिखना है। बैंगनी, मैं रिक्त स्थान बनना चाहता या चाहती हूँ। खोजें, जानें। अपने परिवार के दो सदस्यों को चुनिए और उनसे कुछ ऐसे प्रश्न पूछिए जो आप हमेशा पूछना चाहते हैं। प्रश्नों को पहले ही लिख लीजिए। जैसे आप भाई बहन से पूछ सकते हैं कि उनका मनपसंद खेल कौन सा है। माँ से पूछ सकते हैं कि वे बचपन में क्या नटखटी करती थीं।
और पिताजी से पूछ सकते हैं कि उन्हें छुट्टी पर कहाँ जाना पसंद है। कक्षा में आकर मित्रों को अपनी बातचीत सुनाइए और उनकी बातचीत भी ध्यान से सुनिए।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.